हेलो दोस्तों, मेरे चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं बताऊंगा दशमलव का भाग। इस वीडियो को कृपया पूरा देखिए, बड़े ही सरलता से आपको समझ में आ जाएगा कि दशमलव का भाग कैसे बनाया जाता है। देखिए तीन सौ सड़सठ, इस सभी संख्या को हमें काटना है पाँच से। तो सबसे पहले हम इधर से भाग लगाएंगे, पहला वाला संख्या को काटेंगे तो पहला वाला संख्या हमारा तीन, पाँच का पारा में तीन नहीं आएगा तो हम इन दोनों को एक साथ काटेंगे, ठीक है। दोनों मिला के हो गया कितना, छत्तीस। तो पाँच का पहाड़ा पढ़ेंगे, कितने बार में छत्तीस आएगा, पाँच का पाँच, पाँच दूनी दस, पाँच तिया पंद्रह, पाँच चौका बीस, पाँच पंचे पच्चीस, पाँच छः के तीस, पाँच सते पैंतीस, पाँच अठे चालीस, आठ बार में चालीस, तो चालीस ज़्यादा हो रहा है, हम सात बार पढ़ेंगे, पाँच सते पैंतीस, पाँच सते पैंतीस लेंगे। छः में से एक पाँच घटाएंगे तो बचेगा एक, तीन में से तीन गया तो ये कटेगा। अब इस सात को क्या करेंगे, जस्ट इसके बगल में उतार लेंगे, हो गया सत्रह। पाँच का पारा फिर से पढ़ेंगे, पाँच का पाँच, पाँच दूनी दस, पाँच तिया पंद्रह, पाँच चौका बीस, चार बार में ज़्यादा हो रहा है, कम लेना है, हमें याद रखना है कि हमें उससे कम लेना है या तो उतना ही लेना है। तो पाँच के पारा में तो सत्रह आएगा नहीं, तो हम इससे कम लेंगे, पाँच तिया पंद्रह, ज़्यादा नहीं ले सकते, ठीक है। अब सात में से पाँच घटाएंगे तो बचेगा दो, एक में से एक गया तो कटेगा। अब यहाँ से हम दशमलव में इसे बनाना शुरू करेंगे कि इसे दशमलव में कैसे काटा जाए, ठीक है। देखिए यहाँ दो बच गया, अब ये तो भाग लगेगा नहीं, तो अब हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे एक दशमलव दें लगाएंगे। जैसे यहाँ दशमलव लेंगे, दशमलव के बदले हमें यहाँ एक जीरो मिलेगा। कितना हो गया, बीस। पाँच का पारा पढ़ेंगे, पाँच का पाँच, पाँच दूनी दस, पाँच तिया पंद्रह, पाँच चौका बीस, पाँच चौका हो गया बीस। जीरो में से जीरो गया तो कटेगा, दो में से दो गया तो ये भी कटेगा। ये इस प्रकार से बनाया जाता है दशमलव का भाग।